A Windows applications and programming morning to listeners. Here is Web Admin Saurabh and welcome to the continuation part 4 of Software Engineering Fundamentals. So guys, in this portal we are delivering the lectures on web programming and web development. So let's achieve this portal in Hindi language. So let's have a look guys. Guys, ये वीडियो पिछले पार्ट का कंटिन्यूएशन है। सो फर्स्टली आप उन्हें वॉच करें फिर इसे पढ़ें। सो गाइज, हम वेब टेक्नोलॉजीज को समझने के लिए सीक्वेंस कोर्सेज को फॉलो कर रहे हैं, यानी कि पहले हम web design पढ़ेंगे, फिर वेब प्रोग्रामिंग और फिर web development के बारे में पढ़ेंगे। सो फर्स्टली रिकॉल करते हैं प्रीवियस पार्ट्स के टॉपिक को। हमने आपको बताया था कि मैं आपको web design में वेबसाइट का लुक तैयार करना सिखाऊंगा। मैंने आपको प्रोग्रामिंग के बारे में बताया था कि किसी टास्क यानी कि चुनौती को करना प्रोग्रामिंग कहा जाता है और उस टास्क को पूरा करने के लिए जो हम स्टेप्स अपनाते हैं उन्हें प्रोग्राम या इंस्ट्रक्शंस कहा जाता है। क्लियर? सो गाइज, इसको आप नॉर्मल लाइफ में कुछ इस तरह से डील कर सकते हो। आप सपोज करें कि कहीं आपको घूमने जाना है, तो आप क्या करते हो, अपने भाई के पास जाते हो और बोलते हो चलो कहीं घूमने का प्लान करते हैं। तो आप सोचो, जहां पे आपने ऐसा बोला कि चलो कहीं घूमने का प्लान करते हैं, वहां पे आप ऐसे भी तो बोल सकते हो थे ना कि चलो कहीं घूमने का हम प्रोग्रामिंग करते हैं। अब आप इसको फील करके देखो, जो आपने बोला कि कहीं घूमने का हम प्लान करते हैं, तो एक प्लान का क्या इफेक्ट पड़ता है आपके सोच पे, आप क्या समझकर प्लान के बारे में बोलते हो, आप उसी के रिस्पेक्ट में समझो कि हम यहाँ पे प्रोग्रामिंग अगर बोलें तो इसका क्या महत्व होगा। सो, मुझे लगता है गाइज कि आपको फील हो गया होगा कि प्रोग्रामिंग क्या होता है। सो, इस सेशन को आगे बढ़ाते हैं। तो अब समझते हैं कि इस प्रोग्रामिंग का वेब में क्या महत्व होता है, और इसमें ये भी हम क्लियर कर देंगे कि पहले हमें web design क्यों पढ़ाया जा रहा है और फिर उसके बाद वेब प्रोग्रामिंग क्यों पढ़ाया जाएगा। तो ऐसा है गाइज, मैं एक स्लाइड प्रेजेंट कर रहा हूं, आप इसे फॉलो करो। गाइज, इस स्लाइड में हमने एक वेबसाइट को डिजाइन किया है और जाहिर सी बात है ऐसा हम तभी कर सकते हैं जब हम web design पढ़े हो। तो अब मैं आपको इस वेबसाइट के रेस्पेक्ट में वेब प्रोग्रामिंग का महत्व बताता हूं, ठीक है, आप इसे केयरफुली सुनो। गाइज, एक वेबसाइट में प्रोग्रामिंग का मतलब है उसके व्यवहार को कंट्रोल करना, यानी कि आप अपने वेबसाइट में प्रोग्रामिंग करने, करते हो तो इसका मतलब ही है कि आप उस वेबसाइट को कंट्रोल करना चाहते हो, यानी कि उसके बिहेवियर को कंट्रोल करना चाहते हो कि वो हमारे क्लाइंट के प्रति यानी कि हमारे यूजर के प्रति किस तरह का बिहेव करेगा। क्लियर?
सो, इसको और ज़्यादा क्लियर करने के लिए आप इस बॉक्स को फॉलो करो। मैंने यहाँ पे एक सर्च बॉक्स बनाया है। सपोज करें कि कोई पर्सन कभी विजिट करता है आपके वेबसाइट पे, यानी कि आपके वेबसाइट को ओपन करता है और इस सर्च बॉक्स में उसने आकर लिखा Wap Institute कोर्सेज। तो इस चीज़ को वो लिखने से पहले क्या एक्सपेक्ट करता है कि जब वो Wap Institute कोर्सेज यहाँ पे राइट करेगा और सर्च पे क्लिक करेगा तो उसको Wap Institute के सारे कोर्सेज के बारे में पता चल जाए। तो अब आप सपोज करो अगर वो पर्सन ऐसा करता है तो क्या ये होगा, यानी कि उस पर्सन को Wap Institute के बारे में, Wap Institute के कोर्सेज के बारे में पता चलेगा? नहीं, क्योंकि डिज़ाइन करके हम किसी वेबसाइट के बिहेवियर को कंट्रोल नहीं कर सकते। तो आपने क्या अचीव किया? किसी सॉफ्टवेयर को कंट्रोल करने के लिए हमें करना होगा प्लान या प्रोग्रामिंग। जब कोई ये लिखे, आप एक्सपेक्ट करो कि आपको ऐसा प्लान करना होगा, ऐसा प्रोग्रामिंग करना होगा कि जब कोई ये बात लिखे तो ये ओपन हो जाए, जब कोई यहाँ पे क्लिक करे तो ये कट हो जाए, जब कोई इस पे क्लिक करे तो ये फाइल्स ओपन हो जाए। इस तरह का प्लान हमको करना पड़ता है। तो ये हमारा वेबसाइट अपनी मर्जी से नहीं करता, ऐसा हम सोच कर ऐसा हम प्रोग्रामिंग कर देते हैं, क्योंकि हमारे दिमाग में ऐसे ऐसे आइडियाज़ आते हैं कि हमारा यूजर जब यहाँ पे कुछ राइट करेगा तो ये ओपन होगा, जब हमारा यूजर इस पर क्लिक करेगा तो ये बड़ा हो जाएगा। दैट मीन्स आप क्या कर रहे हो यहाँ पे, आप अपने वेबसाइट को कंट्रोल ही तो कर रहे हो ना। सो, एक प्रोग्रामिंग का आपके वेबसाइट में यही महत्व है कि अगर आप प्रोग्रामिंग्स इनपुट नहीं करोगे वेबसाइट में तो आप अपने वेबसाइट या सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशंस या गेम्स को आप अपनी मर्जी के अनुसार कंट्रोल नहीं कर पाओगे। सो गाइज, अब आप एक्सपेक्ट करो कि मैं web design पहले क्यों पढ़ा रहा हूँ, बाद में प्रोग्रामिंग्स क्यों पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि प्रोग्रामिंग हमारे वेबसाइट को ही कंट्रोल करेगा ना। तो वेबसाइट डिज़ाइन यानी कि हम वेबसाइट बनाएंगे किस में, ये हम सीखेंगे किस में, ये तो हम सीखेंगे web design में ना। अगर वेबसाइट ही हमारे पास नहीं होगा तो हम कंट्रोल किसको करेंगे। सो, इसी मेथड के रेस्पेक्ट में हम आपको पहले web design बनाना सिखा रहे, यानी कि आपको वेबसाइट बनाना सिखा रहे। फिर बनाने के बाद आप उस वेबसाइट में जैसा फंक्शनलिटी डिफाइन करना चाहते हैं उसके लिए आपको उसको कंट्रोल करना होगा, यानी कि आपको उसमें प्रोग्रामिंग करना होगा। गाइज, वेब प्रोग्रामिंग से रिलेटेड हमने सारे क्यूरीज को कंप्लीट कर दिया है और आपको प्रॉब्लम होती है तो इस वीडियोज को दोबारा देखिए, उम्मीद है समझ में आ जाएगा।
सो, आप मेरे लेक्चर्स को इंग्लिश में भी वॉच कर सकते हैं, बस हमारे प्लेलिस्ट में जाके इंग्लिश लेक्चर्स को ढूंढ। मेरे एक्सपीरियंस को काइंडली प्रमोट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियोज़ को व्हाट्सएप और फेसबुक पे काइंडली शेयर करें। So guys, I think I am offering you the best platform to learn highly configured computer science courses. So must watch the next part of this video and stay tuned to our channel. Have a gorgeous day.